आज का जो हमारा टॉपिक है BEGE143 और बुक का नाम है हमारा अंडरस्टैंडिंग पोएट्री। तो देखिए आज की वीडियो में इस बुक के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर दोनों मैं आपको समझाऊंगी और इसमें जो भी क्वेश्चन आपके कलेक्ट किए गए हैं वो आपके पिछले ईयर के जो भी क्वेश्चन पेपर थे उसमें से और आपके बुक से भी कुछ क्वेश्चन को कलेक्ट किया गया है। तो इस वीडियो को अगर आप पूरा देखते हैं तो आपको बहुत सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, क्वेश्चन का क्या पैटर्न होगा और किस हिसाब से क्वेश्चन आएंगे वो सारी चीज़ें आपको पता चलेगी। बिकॉज देखिए इसमें आपके टोटल जो ब्लॉग दिए गए हैं वो टोटल चार ब्लॉग है और क्वेश्चन तो चारों ब्लॉग से ही आएंगे। अब देखिए इसमें आपके जो कॉन्सेप्ट है ना वो अंडरस्टैंडिंग पोएट्री, यानी कि मोस्टली आपका जो टॉपिक है, मोस्टली क्या इसमें टोटली आपका जो टॉपिक दिया गया है वो पोएट्री से है, यानी कि आपको डिफरेंट टाइप की पोएट्री इसमें मिलेंगी, अलग-अलग प्लेस के राइटर के बारे में आपको जानने को मिलेगा। और एक और बात मैं बोल दूं कि इसके जो क्वेश्चन आंसर है इसके नोट्स मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगी, वहाँ से आप अच्छे से इसको लेकर प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं कि क्वेश्चन क्या क्या है। तो सबसे पहले जो आपको करना है वो जैसे यहाँ पर दिया गया है कि कुछ टॉपिक दिए होंगे उस पर आपको नोट्स लिखने रहेंगे। अब देखिए एक और चीज़ मैं आपको बता दूं जो कि बहुत ही सिंपल है, बट अगर उसको आप करते हो तो उससे अच्छी खासी आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। इस बुक के जितने भी क्वेश्चन पेपर है ना जो कि पिछले ईयर में आए हैं उसको आप थोड़े से प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपको ऑलमोस्ट ऐसे ही सारे जो टॉपिक है वो क्लियर हो जाएंगे। तो ये भी आप कर सकते हैं, बट उसके लिए भी आपको थोड़ा सा तो प्रैक्टिस करना पड़ेगा, थोड़ा बहुत तो कॉन्सेप्ट के बारे में पता होना चाहिए। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन दिया गया है, यानी कि पहला जो आपको नोट्स लिखना है वो है हमारा significance of nature in Robert Frost poetry. और यहाँ पर आपको लिखना है कि ये जो राइटर है रॉबर्ट, इनकी जो पोएट्री होती है ना तो उसमें ये नेचर को किस हिसाब से दिखाते हैं, यानी कि नेचर का क्या रोल होता है, किस हिसाब से वो नेचर को प्रेजेंट करते हैं, उसको आपको लिखना है। आपने इनकी पोएम अगर पढ़ी होगी तो आपको पता होगा अधिकतर जो इनकी जो पोएट्री होती थी ना वो बहुत ज़्यादा नेचर पे होती थी। अधिकतर जो पोएट लोग होते हैं ना उनकी जो कल्पना है ना वो हर चीज़ को बहुत ही डीपली देखते हैं, वो हर चीज़ को बहुत ही डीपली सोचते हैं, यानी कि वो नेचर से उनका जो लगाव होता है ना वो बहुत डीपली होता है। कवियों का जो प्यार है नेचर के लिए वो सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी इस बुक में। तो फर्स्ट आपको आंसर में लिखना है कि ये जो राइटर है ना रॉबर्ट, इनका थोड़ा सा आप इंट्रोडक्शन दे दीजिए। तो फर्स्ट आपको राइटर के बारे में थोड़ा बहुत लिखना है, जैसे कि यहाँ पर रॉबर्ट फ्रॉस्ट जो थे यह एक अमेरिकन पोएट थे, यानी कि ये अमेरिकन के एक बहुत ही फेमस पोएट थे और इनका जन्म जो है वो 1874 में हुआ था। एक बहुत ही फेमस अमेरिका के एक तरह से सेलिब्रेट फिगर थे, यानी कि लिटरेचर के फील्ड में राइटिंग स्पेशली पोएट और नेचर पोएट के हिसाब से इनका बहुत ही नाम था, ये बहुत ज़्यादा फेमस थे। अब हम आगे देखते हैं कि रॉबर्ट जो है इन्होंने अपनी पोएट्री में नेचर को किस हिसाब से प्रेजेंट किया है। तो देखिए रॉबर्ट जो है उन्होंने अपनी पोएट्री में एक अलग ही टाइप के इंटेंशन को, एक तरह से अपनी फीलिंग को नेचर के थ्रू प्रेजेंट किया है, यानी कि उन्होंने एक तरह से दिखाया है कि नेचर जो है वो कितनी ज़्यादा पावरफुल है, कितना हम्बल, कितना दयालु उसका व्यवहार है, इन सारी चीज़ों को उन्होंने बताया है और इंसान की लाइफ को जो है नेचर से कैसे जुड़ी हुई है, इन सभी चीज़ों को उन्होंने अपने पोएम में बताई है। तो वो कौन-कौन से की पॉइंट है या फिर वर्क है या फिर थीम आप बोल सकते हो, उसको हम एक एक करके समझ लेते हैं। तो पहला पॉइंट इन्होंने बताया है यानी कि थीम या फिर उन्होंने अपनी पोएट्री में यूज़ किया है नेचर को एज अ कि nature as a mirror of human soul, यानी कि आप ऐसे बोल सकते हो कि उन्होंने नेचर को ना एक तरह से मानवता के एक तरह से आत्मा के रूप में दिखाया है, एक शीशे के रूप में दिखाया है। इस लाइन के थ्रू हम अगर समझते हैं तो देखिए नेचर की जो फीलिंग है ना वो वही इंसान समझ सकता है जो कि रियली में उससे कनेक्ट है। कनेक्ट मीन्स कि वो उसकी भावनाओं को, उसके इमोशन को सब समझ रहा है। जैसे कि इन्होंने अपनी पोएट्री में इमोशन को एक्सप्रेस किया है नेचर के थ्रू। उन्होंने दिखाया है कि किस तरह से स्नो से भरी एक तरह से फील्ड है जिसमें एक तरह से आईने के रूप में सारी चीज़ें दिख रही है। उन्होंने अकेलेपन को दिखाया है कि नेचर भी जो है वो भी एक तरह से समटाइम अकेला होता है, जैसे कि एक इंसान होता है और फिर एक तरह से सारे दुख जो है दूर हो जाते हैं, जितना भी एक तरह से अकेलापन है वो दूर हो जाता है और फिर से स्प्रिंग का टाइम आ जाता है। यानी कि आपको पता है स्प्रिंग आता है तो फिर से पौधों में एक तरह से नई रौनक आ जाती है, नए फूल खिलते हैं, नए पत्ते खिलते हैं, यानी कि वो जो पेड़ है ना, जो नेचर है ना, उसका जो अकेलापन है वो दूर हो गया है। हमारा जो एक तरह से अकेलापन है वो दूर हो जाता है और हमारे भी जीवन में एक तरह से दुख के बाद सुख आता है। ये चीज़ों को उन्होंने दिखाया है अपनी पोएट्री में नेचर के थ्रू। अगला जो पॉइंट इन्होंने यूज़ किया है अपनी पोएट्री में, ये सारे पॉइंट आप लिख सकते हो। तो ये जो पॉइंट है यानी कि nature as a teacher of wisdom, यानी कि नेचर जो है वो हमें एक तरह से शिक्षक के रूप में हमारी बुद्धि को बहुत ज़्यादा बढ़ाती है। अब देखिए अगर हम लोग बहुत ही डीपली चीज़ों को समझें ना तो नेचर से हमें ऑलमोस्ट बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती है, लाइफ के लेसन भी हमें मिलते हैं और हम बहुत सारी चीज़ें जो है एक तरह से रियलाइज़ करते हैं कि नेचर हमें सिखा रही है और हमें ज्ञान दे रही है। इस चीज़ को भी उन्होंने अपनी पोएट्री में प्रेजेंट किया है। जैसे इसको मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल से अगर समझाऊं तो देखिए एक छोटी से छोटी जो नेचर की चीज़ें हैं ना हमें बहुत कुछ सिखाती है, यानी कि हर चीज़ का हर प्लेस पे अपना इम्पोर्टेंट है, किसी का इम्पोर्टेंट कोई नहीं भर सकता। अगला जो पॉइंट इन्होंने अपनी पोइट्री में यूज़ किया है नेचर के रूप में, nature as a source of beauty and wonder, यानी कि नेचर जो है सुंदरता और एक तरह से आश्चर्य का भी चीज़ है, एक तरह से सोर्स है, ऐसे आप बोल सकते हो। अब देखिए नेचर में क्या नहीं है, कितनी सुंदरता है पर कितने ज़्यादा आश्चर्यचकित यानी कि रहस्यमय मिस्टीरियस चीज़ें जो है अभी भी छुपी हुई है, जिसको अगर हम लोग डीपली देखते हैं तो हम कितनी सारी चीज़ें जान सकते हैं, कितना कुछ हम कर सकते हैं। पर फिर भी जितनी सुंदरता है उतना ही रहस्य है नेचर में, यानी कि प्रकृति में। अब आपको पता होगा कि दुनिया में इतनी सारी रहस्यमय चीज़ें हैं जिसका हम बहुत ही कम यानी कि एक परसेंट ही हम जानते हैं, और बाकी अभी भी सारी चीज़ें जो है वो मिस्टीरियस बनी हुई है। तो कितने सारे वंडर्स है, कितने सारी चीज़ें हमें जानने को मिल सकती है अगर हम डीपली चीज़ों को समझे तो। तो उन्होंने दिखाया है कि नेचर में जो है कितनी कठोरता है, पर कितनी सुंदरता है। उन्होंने छोटे-छोटे मकड़ी के जो जाल होते उससे कंपेयर किया है, पूरे अच्छे से उन्होंने दिखाया है कि किस तरह से बड़े पहाड़ होते हैं, किस तरह से स्नो गिरती है, इन सभी चीज़ों को उन्होंने दिखाया है और एक तरह से सुंदरता और आश्चर्य को एक साथ मिक्स करके उन्होंने दिखाया है अपनी पोएट्री में। अब आप मुझे कमेंट में बात बता सकते हैं कि आपको नेचर की जो कविता है या फिर आपको नेचर से कितना ज़्यादा लगाव है, ये चीज़ें आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं कि आप रियली में नेचर से प्यार करते हैं और आप चाहते हैं कि नेचर को जो है वो हम अच्छे से रख सकें। अगला जो पॉइंट इन्होंने यूज़ किया है अपनी पोएट्री में वो है nature as a stage for human drama. देखिए इनकी पोएट्री में एक और चीज़ हमें देखने को मिलती है, एक तरह से उन्होंने अपनी पोएट्री में इंग्लैंड में जो नाटक जैसे कि फैमिली और कुछ ड्रामे होते थे ना, उसको भी उन्होंने अपनी पोएट्री में नेचर के थ्रू एक तरह से प्रेजेंट किया है। अब देखिए एक पॉइंट मैं आपको बोलूँ, एक चीज़ मेरे माइंड में आ रही है, आपने पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि पौधे में भी प्राण है, वो भी हंसते हैं, रोते हैं, उन्हें भी सुख और दुख का अनुभव होता है। ये सारी चीज़ें जो है एक बहुत ही फेमस जो साइंटिस्ट थे उन्होंने बताया था, आचार्य जगदीश चंद्र बसु ने। उन्होंने पौधों को बहुत ही डीपली सोचा, समझा, हमेशा एक तरह से वो पौधों से यानी कि नेचर से बहुत ज़्यादा कनेक्ट रहते थे और उन्होंने इस चीज़ का एक तरह से पता लगाया। तो इस तरह से कुछ पोएट भी जो होते थे ना, वो रियली में नेचर से बहुत डीपली कनेक्ट होते थे। तो उसी तरह से ये जो रॉबर्ट थे ना, इन्होंने भी अपनी पोएट्री में डिफरेंट टाइप के नेचर के रूप को प्रेजेंट किया है। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं, यानी कि अगला जो नोट्स आपको लिखना है वो है हमारा मॉडलिज्म इन अमेरिका। अमेरिका में एक तरह से जो आधुनिकतावाद शुरू हुई थी उसके ऊपर आपको एक नोट लिखना है। तो सबसे पहले आंसर में आप थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन का यूज़ कर सकते हैं कि जो अमेरिका में जब मॉडर्निज्म शुरू हुआ था तो उसमें क्या-क्या चेंजेस हुए थे, क्या-क्या चीज़ें जो थी वो कल्चर हो गई या फिर जो पोएट्री हो गई या लिटरेचर हो गया, एवरीथिंग पे क्या असर पड़ा था, उन सब चीज़ों को आप लिख सकते हैं। जैसे कि अमेरिका में जब मॉडर्निज्म स्टार्ट हुआ था तो उनके कल्चर की एक तरह से बहुत चीज़ें बदल गई थी, यानी कि एक तरह से आंदोलन शुरू हो गया था। और ये आंदोलन जो है वो नाइनटीन सेंचुरी से लेकर ट्वेंटी सेंचुरी तक ये चला था और इसमें बहुत सारी चीज़ें जो थी वो इंक्लूड थी, यानी कि एक तरह से बहुत सारे कंट्रीज से वो बहुत सारी चीज़ों को सीखते थे और उसका बहुत ज़्यादा असर जो था वो अमेरिकन मॉडर्निज्म पे बहुत पड़ा था। तो वो कौन-कौन सी चीज़ें थी जो कि नीचे में इंक्लूड की गई है उसको हम एक एक करके समझ लेते हैं। जैसे कि पहला पॉइंट दिया गया लिटरेचर में क्या चेंजेस हुए थे, यानी कि उस समय जब अमेरिका में जब मॉडर्निज्म शुरू हुआ था तो राइटिंग के फील्ड में भी बहुत ज़्यादा चेंजेस हुए थे। जैसे कि स्पेशली हम लोग यहाँ पर बात करें लिटरेचर के फील्ड में, तो लिटरेचर में क्या-क्या चेंजेस हुए थे, राइटर के राइटिंग पे भी हमें असर देखने को मिली। जैसे कि उस टाइम के जो राइटर थे ना, जैसे अर्नेस्ट हेमिंगवे, एफ स्कॉट, उनकी जो ट्रेडिशन था ना उसमें उन्होंने थोड़ा बहुत चेंजेस किया, जैसे कि भाषा का हो गया, कुछ अलग टेक्निक का वो यूज़ करने लगे और एक तरह से उसमें बदलाव लाने लगे। तो इसका भी प्रभाव पड़ा था उस समय अमेरिकन मॉडर्निज्म में। अगला जो चीज़ हमें चेंजेस के रूप में देखने को मिले थे अमेरिकन मॉडर्निज्म में, वो है हमारा विजुअल आर्ट्स, यानी कि जो आर्ट से रिलेटेड जो उस टाइम के जो पेंटर थे ना, जैसे यहाँ पर कुछ के नाम दिए गए हैं, आप नोट कर सकते हैं, उन्होंने अपने आर्ट में भी चेंजेस लाना शुरू कर दिया था। जैसे कि उस टाइम के जो पेंटर थे ना, जैसे कि जॉर्ज ओ'कीफ, एडवर्ड हॉपर और भी जैसे यहाँ पर नाम दिए गए हैं ना, उन्होंने अपने जो आर्ट थे ना, उनकी जो कलाएँ थी ना, चाहे वो पेंटिंग के थ्रू हो या फिर अदर, वो जो भी अपनी कलाओं को प्रेजेंट करते थे ना, तो उसमें उन्होंने एक तरह से उस टाइम की जो एंजाइटी थी ना, जैसे कि चिंताएँ हो गई, एक तरह से स्ट्रेस हो गया, उन सभी चीज़ों को उन्होंने दिखाना शुरू कर दिया। यानी कि उन्होंने अपने पेंटिंग में इन सभी चीज़ों को चेंज कर दिया। यानी कि पहले वो थोड़े अलग टाइप के पेंटिंग करते थे, पर बाद में उन्होंने इस चीज़ को थोड़ा बहुत चेंज कर दिया। यानी कि बाहरी जो एक तरह से चीज़ों का, बाहरी जो कंट्री या फिर उस टाइम के जो मॉडर्न जो लोग थे, उनके लाइफ पे जो भी चिंताएँ थी, जो स्ट्रेस थे, उसको उन्होंने पेंटिंग में दिखाना शुरू कर दिया। अगला जो पॉइंट दिया गया है जो कि है हमारा आर्किटेक्चर, जिसे हम लोग हिंदी में बोलते हैं वास्तुकला। अब देखिए वास्तुकला का मतलब होता है, पहले मैं ये समझा दूँ फिर ये कैसे चेंजेस हुआ उसको मैं बता रही हूँ। वास्तुकला का मतलब होता है कि खूब सुंदर मूर्ति बनाना, बहुत सुंदर डिज़ाइन में घर को तैयार करना, महल बनाना, यानी कि डिफरेंट टाइप के जो हाथों की जो कलाएँ होती है ना उसको दिखाना, यानी कि थोड़े ऊँचे लेवल पे होती है। तो इन सभी में जो फेमस यानी कि उस टाइम के जो मॉडर्निज्म अमेरिकन में जो आर्किटेक्चर थे ना, जैसे कि दो तीन का नाम दिया गया है, आप नोट कर सकते हैं, उन्होंने भी अपने इस कला के को लेकर प्रकृति के साथ एक अलग ही चीज़ों को उन्होंने क्लियर कर दिया, यानी कि दिखाना शुरू कर दिया। अब पहले ज़माने की आप अगर मूर्तियों को देखेंगे, पहले ज़माने के महल को देखेंगे, तो हमें बहुत कुछ नेचर से वहाँ पर भी सीखने को मिलता है। तो ये सभी मिलके एक तरह से आंदोलन का एक मूवमेंट तैयार हो गया और ये भी चीज़ें जो थी बदलने लगी, यानी कि वास्तुकला में भी वास्तुकला में भी बहुत ज़्यादा असर हमें देखने को मिला था। अगला जो पॉइंट आप इंक्लूड कर सकते हैं इस तरह के चेंजेस में वो है म्यूज़िक, यानी कि अमेरिकन मॉडर्निज्म में म्यूज़िक पे भी बहुत ज़्यादा असर पड़ा था। और उस टाइम के जो कंपोज़र थे ना, जैसे कि जो म्यूज़िक को कंपोज करते हैं, आपने सुना होगा, तो उन्होंने भी डिफरेंट टाइप के, जैसे यहाँ पर नाम दिया गया है, आप नोट कर सकते हैं, तो उन्होंने अपने रिदम्स को, यानी कि उनका जो म्यूज़िक का जो लय होता है ना, जो एक तरह से धुन होता है, उसमें भी उन्होंने चेंजेस किए। और भी एक तरह से उस टाइम जो पहले चलती थी उसको उन्होंने थोड़ा कम कर दिया और मॉडर्निज्म का बहुत ज़्यादा चीज़ें जो हमें देखने को मिलने लगी, यानी कि म्यूज़िक में भी इस चीज़ का बहुत ज़्यादा बदलाव होने लगा। अब होता है ना, देखिए अभी के टाइम में जो म्यूज़िक है आप देखेंगे तो अभी के म्यूज़िक को और पहले ज़माने की जो म्यूज़िक होती थी ना, उसको अगर हम कंपेयर करेंगे तो बहुत ज़्यादा अलग है। अब जैसा माहौल है, लोग उसी टाइप के म्यूज़िक को ज़्यादा बनाते हैं क्योंकि लोग उस टाइप के म्यूज़िक को सुनते हैं, चाहे वो अच्छा हो या ना हो। यानी कि जो प्रेजेंट में चलता है लोग उसी को फॉलो करते हैं और उसी पे चीज़ें जो है ज़्यादा बननी शुरू हो जाती है। तो सेम चीज़ें जो थी उस टाइम भी होनी शुरू हो गई। जैसे मैं एक एग्जांपल बताऊँ तो बहुत लोगों को हनी सिंह का सॉन्ग बहुत ज़्यादा पसंद आता है। कुछ ऐसे भी लोग हैं, कुछ क्या बहुत ज़्यादा लोग हैं जो अरिजीत सिंह के सॉन्ग को भी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो सबकी अपनी पसंद है, पर मार्केट में जो ज़्यादा चलेगा लोग उसी पे ज़्यादा सॉन्ग या कोई भी चीज़ बनाना शुरू करेंगे। तो उस हिसाब से उस टाइम म्यूज़िक पे भी बहुत ज़्यादा असर पड़ा था। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं, यानी कि अगला जो आपको नोट्स लिखने हैं वो है सी नंबर क्वेश्चन। तो इस पे आपको लिखना है कि poetic narrative in the ruined cottage. देखिए ये जो पोएम है ये भी आपके सिलेबस में दिया गया है और ये भी पोएम इंपॉर्टेंट है जो कि है रूनेट कॉटेज। कॉटेज का मतलब होता है बर्बाद कुटिया। कुटिया मीन्स कि आपने देखा होगा एक तरह से झोपड़ी टाइप का जो होता है वो है, ठीक है, ऐसे आप समझ सकते हैं। अब इस पोएम के बारे में हम लोग समझ लेते हैं ये पोएम क्या है और ये जो पोएम है ये किसने लिखा है, और उसके बाद फिर हम डीपली इस पोएम को समझेंगे। देखिए यहाँ पर मैंने लाइनिंग नहीं ली है, बस पोएम का मैंने थीम या फिर पोएम किस टॉपिक पे है उस चीज़ को मैं आपको समझाऊंगी। तो ये जो पोएम है विलियम वर्थ वुड के द्वारा लिखा गया है, इंग्लिश रोमांटिक पोएट है। ये जो है रोमांटिक पोएट है, आपने देखा होगा आपके सिलेबस में रोमांटिक पोएट का भी नाम दिया गया है और जो जो फेमस है उनके बारे में बताया गया है और उनकी पोएट्री को भी लिया गया है। ये अपनी पोएट्री में एक तरह से अकेलेपन को यानी कि लोनलीनेस या फिर एक तरह से खुशी और गम दोनों को दिखाते हैं। यानी कि बेसिकली ये जो पोएम है ना, इसमें एक तरह से नेचर और एक तरह से प्यार यानी कि डिस्ट्रॉय और लव दोनों को कंपेयर किया गया है और एक साथ दिखाया गया है इस कविता में, ऐसे आप समझ सकते हैं। लव और डिस्ट्रॉय दोनों चीज़ों को दिखाया है, बहुत ही डीपली दिखाया है। अगर डीपली आप लाइन को समझेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें जो है जानने को मिलेंगी इनकी पोइट्री से। अब हम देखते हैं कि इस कविता में जो नैरेटिव है यानी कि जो लेखक है वो पोएट्री में यानी कि कविता में क्या बातें, क्या फीलिंग को शेयर करते हैं, अपने एक्सपीरियंस को बताते हैं, उसको हम शॉर्टली समझेंगे इस लाइन के थ्रू। तो देखिए इस पोएम में उन्होंने यानी कि इस पोएम में जो राइटर विलियम उन्होंने दिखाया है कि जो बर्बाद कुटिया यानी कि रुइंड कॉटेज जो है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, यानी कि इसमें उन्होंने एक तरह से ट्रेजिडी यानी कि दुख को दिखाया है, अपनी फिलोसफर बातों को दिखाया है, उसको एक तरह से उन्होंने रोमांटिक मोमेंट के रूप में प्रेजेंट किया है और एक सिंपल सी स्टोरी को उन्होंने बताया है, एक तरह से बहुत ज़्यादा गहरी बातें कही है। एक तरह से उन्होंने एक वुमेन यानी कि एक, एक औरत है एक तरह से उसका हस्बैंड जो है उसे छोड़ के चला जाता है युद्ध करने के लिए और वो वापस कभी नहीं लौटता है, ऐसी इसमें बातों को बताई गई है। आप पूरा अगर पोएम पढ़े होंगे तो आपको पता होगा। तो इस तरह के पेन को उन्होंने दिखाया है कि किस तरह से ये जो पेन है ना, नैरेटर ने अपने पोएम में एक तरह से रोमांस और एक तरह से दुख दोनों को दिखाया है। और इंसान यानी कि ह्यूमन का जो नेचर होता है ना, किस तरह से बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस, बहुत ज़्यादा डीपली चीज़ों को सोचता है और कितनी ज़्यादा जटिलता भरी हुई है इंसान की सोच में, इंसान की फीलिंग में, ये सभी चीज़ों को उन्होंने पोएम में बताया है। यानी कि एक दुख और एक तरह से खुशी, रोमांस को उन्होंने दिखाया है। अब हम आगे देखते हैं तो अगला जो हमारा क्वेश्चन दिया गया है यानी कि जिस पे आपको नोट्स लिखने हैं वो है डी नंबर। तो ये जो दिया गया है रामानुजन पोएटिक स्टाइल। तो देखिए रामानुजन जो है एक बहुत ही फेमस पोएट है, तो इनकी जो पोएट्री का जो स्टाइल है किस हिसाब से ये लिखते थे उसको आपको लिखना है। तो हम आंसर के थ्रू देख लेते हैं। तो आंसर में सबसे पहले आपको इनका इंट्रोडक्शन लिखना पड़ेगा, तो इनके बारे में आपको थोड़ा बहुत बताना पड़ेगा और उसके बाद इनकी पोएट्री की क्या स्टाइल है उसको आप लिख सकते हैं। तो इनकी लाइफ से रिलेटेड या फिर कुछ इंपॉर्टेंट नोट जैसे यहाँ पर लिखा गया है, आप नोट कर सकते हैं। तो रामानुजन जो है इनका जन्म का डेट दिया गया है, जैसे कि 1929 में इनका जन्म हुआ था और इनकी मृत्यु जो है वो 1993 में हुई थी। तो एक अच्छी खासी लाइफ इन्होंने जी थी। और इनको शॉर्ट में ए के रामानुजन भी कहते हैं, जो कि इंडिया के एक बहुत ही ग्रेट पोइट माने जाते हैं। इनको एक बहुत अच्छा ट्रांसलेटर भी माना जाता है और इनको इंडिया में एक तरह से लिटरेचर के फील्ड में एक बहुत ही अच्छा ग्रेट फिगर माना जाता है, जिन्होंने बहुत तरह की कविताएँ लिखी है। और एक तरह से इनकी जो कविताएँ होती थी ना वो मोस्टली एक तरह से इंग्लिश और कनाडा कर्नाटक जो भाषा है उसमें ये लिखते थे। और ये जो थे वो उस टाइम के जो हमारे ट्रेडिशनल जो थीम थी ना उसका बहुत ज़्यादा ये यूज़ करते थे अपनी पोइट्री में। ये बेसिक पॉइंट आप इनकी लाइफ में पहले लिख सकते हैं और उसके बाद इनके पोइट का स्टाइल क्या था उसको आप ऐड करेंगे। और इनकी कविताओं में हमें अधिकतर जो इन्होंने यूज़ किया है, जो हम नीचे बहुत ही डीपली अच्छे से समझेंगे, तो ये अपनी कविताओं में एक तरह से तमिल और एक तरह से कन्नड़ जो भाषा है ना उसको उन्होंने उसके तत्वों को बहुत ज़्यादा यूज़ किया। इमोशन के रूप में आप बोल सकते हो, उन्होंने अपनी पोएम में इस तरह के पॉइंट का यूज़ किया है। तो इसमें से कौन-कौन से इंपॉर्टेंट इन्होंने फीचर्स यूज़ किए हैं उसको हम देख लेते हैं एक एक करके। तो पहला जो स्टाइल ये अपनी पोइट्री में यूज़ करते हैं जिसे आप लिख सकते हैं, जैसे कि पहला पॉइंट में एफोरेस्टिक एंड डायरेक्ट, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं सूत्रवाचक और प्रत्यक्ष। देखिए ये जो पॉइंट वो यूज़ करते हैं अपनी पोइट्री में, तो इसका मतलब होता है कि वो अपनी पोइट्री को एकदम साफ सुथरा और बहुत ही कम स्पेस यानी कि ज़्यादा लंबी नहीं करते हैं और एक तरह से अननेसेसरी जो वर्ड है ना उन सबको वो नहीं लेते हैं। जो उन्हें बोलना होता है वो सिंपल वर्ड में बोलने का ट्राई करते हैं, यानी कि प्रत्यक्ष यानी कि डायरेक्टली वो अपनी चीज़ों को प्रेजेंट करते हैं अपनी पोइट्री में, ज़्यादा बातों को घुमाते नहीं हैं। देखिए बहुत सारे हम पोएम की कविता पढ़ते हैं जो बहुत ही इनडायरेक्टली चीज़ों को समझाने की कोशिश करते हैं, जो कि बहुत ही डीप बातें होती है और वो हर किसी को समझ में नहीं आती है। पर इनकी जो पोइट्री की जो लाइनिंग होती है ना वो एकदम डायरेक्टली चीज़ों को एक्सप्लेन करते हैं, यानी कि जो उन्हें बोलना है उस चीज़ को वो प्रेजेंट करते हैं। अगला जो स्टाइल ये अपनी पोइट्री में यूज़ करते हैं वो है विविड इमेजरी एंड सेंसुअलिटीज़, जिसे आप हिंदी में अगर समझेंगे ज्वलंत कल्पना और कामुकता। यानी कि ये अपनी पोइट्री जो है वो सिंपल और बहुत ही कम शब्दों में तो लिखते हैं, लेकिन फिर भी वो एक तरह से एक अलग ही बहुत ही डीपली सेंस भी देते हैं अपनी लाइनिंग के थ्रू। और वो एक तरह से जो नॉर्मल लोग हैं उनके लाइफ से भी चीज़ों को बहुत हद तक कनेक्ट करते हैं, चीज़ों को वो यूज़ करते हैं। यानी कि कुछ जो समाज में चल रहा है ऐसे पॉइंट को भी वो यूज़ करते हैं। जैसे कि एक तरह से बोल सकते हो कि कभी वो नींबू के रूप में एक तीखे वार करते हैं, पृथ्वी को एक तरह से डिफरेंट रूप में दिखाते हैं, एक अलग ही नज़रिए से लोगों के सामने प्रेजेंट करने की कोशिश करते हैं अपनी कविताओं में। अगला जो पॉइंट वो अपनी पोइट्री में यूज़ करते हैं वो है हमारा modern theme and social critiques, यानी कि आधुनिक विषय वस्तु और सामाजिक आलोचना को भी वो अपनी पोइट्री में दिखाते हैं। यानी कि समाज में जो भी बुराइयाँ हो रही है, जो भी इशू है, वो एक तरह से अपनी पोइट्री में प्रेजेंट करते हैं। जो प्रेजेंट में चल रहा है उन सभी चीज़ों को वो अपनी कविताओं में दिखाते हैं। इस तरह से आप बोल सकते हो। तो बेसिकली हम लोगों ने दो तीन पॉइंट जाना जो अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं, यानी कि अगला जो आपको नोट्स लिखना है। देखिए मैंने आपकी बुक के ऑलमोस्ट सभी पोएम को लिया है कि आपको थोड़ा बहुत चीज़ें जो है क्लियर हो जाए पोएम से रिलेटेड कि किस टॉपिक पे आपकी कविताएँ जो है इस बुक में दी गई है। तो इसमें आपको लिखना है कि theme of Kashmir in the poem post card of Kashmir. देखिए ये भी पोएम आपके सिलेबस में दिया गया है कि ये जो पोस्ट कार्ड ऑफ कश्मीर है, ये जो पोएम है ये क्या है, किस टॉपिक पे, इसमें आपको थीम के ऊपर लिखना है। तो मैं बेसिक जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है इस पोएम से रिलेटेड वो आपको मैं समझा दे रही हूँ। तो सबसे पहले हम इसका ओवरव्यू ले लेते हैं कि ये जो पोएम है ना पोस्ट ऑफ कश्मीर, ये किस टॉपिक पे है, इसका हम शॉर्ट समरी एक तरह से समझ लेते हैं, देन इसके थीम पे हम बात करेंगे। तो सबसे पहले ये जो पोएम का टाइटल दिया गया है ना पोस्ट कार्ड फ्रॉम कश्मीर या ऑफ कश्मीर, तो इस पोएम के राइटर जो है आगा शाहिद अली हैं, जो कि एक बहुत ही एक तरह से फेमस राइटर है, जो कि एक तरह से बहुत अच्छे कवि हैं।
और इन्होंने इस पोएम को पब्लिश जो किया है वो 1987 में किया है। और इस पोएम में उन्होंने कश्मीर में अपनी मातृभूमि के प्यार को दिखाया है कि एक तरह से आप आतंकवादी से रिलेटेड यहाँ पर फीलिंग को भी बोल सकते हैं। उन्होंने इस पोएम में बेसिकली अपनी जो मातृभूमि यानी कि हमारी जो मातृभूमि से जो प्रेम है ना, उसको इन्होंने इस पोइट्री में कश्मीर के एक तरह से मातृभूमि के रूप में दिखाया है, ऐसे आप बोल सकते हो। तो इसमें इन्होंने बहुत सारी थीम को कनेक्ट किया है, वो कौन-कौन से थीम है उसको हम एक-एक करके जान लेते हैं। तो सबसे पहला जो राइटर ने जो थीम यूज़ किया है इस पोएट्री में, हमारा नॉस्टैल्जिया एंड लॉस, जिसे हिंदी में आप बोल सकते हैं विषाद और हानि। यानी कि ये जो पोएम की शुरुआत जो है, राइटर जो है अपनी फीलिंग को एक्सप्रेस करते हैं। वो जब कहीं और कंट्री में रहते हैं तो उनके हाथ में कश्मीर का एक पोस्ट कार्ड आ जाता है, यानी कि अपने देश से एक कार्ड आ जाता है जिसको वो देखकर बहुत ज़्यादा इमोशन हो जाते हैं, पूरी तरह से इमोशन में बह जाते हैं और अपने बचपन के दिनों को वो याद करते हैं, अपने बचपन की उस खूबसूरती को जहाँ पर उनका जन्म हुआ है, उनके बचपन की यादें जो जुड़ी हुई है उसको वो एक्सप्रेस करते हैं इस पोएम में इन द स्टार्टिंग लाइन में। अगला जो पॉइंट इन्होंने अपनी पोइट्री में यूज़ किया है एज अ थीम के रूप में वो है डिसप्लेसमेंट एंड डिस्पोजेशंस, यानी कि हिंदी में आप समझ सकते हो विस्थापन और एक तरह से बेदखली आप बोल सकते हो, उस तरह की बातों को भी उन्होंने अपनी पोइट्री में एक एज अ थीम के रूप में यूज़ किया है। अब देखिए इसको हम सिंपल अगर समझते हैं तो आपने देखा होगा कि ऑलवेज हम लोग सुनते हैं कि कश्मीर में लड़ाई होती है, एक तरह से आतंक का हमेशा खतरा होता है, यानी कि बहुत सारे प्रॉब्लम है। वो जगह इतना सुंदर है लेकिन फिर भी वहाँ पर, पर वहाँ के जो लोग हैं एक तरह से सुरक्षित नहीं रहते हैं, कभी भी हमला हो जाता है, बहुत सारे रिस्क है। तो उसी चीज़ को उन्होंने दिखाया है अपनी पोइट्री में कि उस टाइम की जो पॉलिटिकल जो सिचुएशन है ना वो बहुत ही ख़राब है। कहने का मतलब कि एक तरह से उथल पुथल लगी रहती है, या कि हमेशा लोगों को शिफ्ट होना पड़ता है अलग-अलग जगह पे, क्योंकि वहाँ पर कभी भी एक तरह से सुरक्षित प्लेस नहीं होता है। तो इस चीज़ को भी उन्होंने अपनी पोइट्री में थोड़ा बहुत दिखाने की कोशिश की है कि किस तरह से वो जो है वहाँ से जाते हैं और एक तरह से वो कहीं और सेटल हो जाते हैं और फिर एक तरह से वो चीज़ों को याद करते हैं। तो इस चीज़ को भी उन्होंने दिखाया है। अगला जो पॉइंट उन्होंने अपने पोएम में थीम के रूप में यूज़ किया है वो है search for identity and belonging, यानी कि पहचान और संबंधों की खोजों को उन्होंने बताया है। अब मान लीजिए कि इंसान कहीं भी चला जाता है लेकिन फिर भी वो जो है अपने देश से, अपनी भूमि से जुड़ा हुआ रहता है, यानी कि उसकी यादें जो है वहाँ से तो जुड़ी होती है ना, उसको तो हम नहीं छोड़ सकते ना। तो यही चीज़ जो है राइटर ने अपनी पोइट्री में दिखाई है कि किस तरह से हम जो है कितने भी दूर हो जाए लेकिन हमारी आइडेंटिटी, हमारा जो रूट है ना, हमारी जो जड़ें हैं ना, वो हमारे देश, हमारी भूमि से हमेशा जुड़ी हुई होती है। चाहे हम कितने भी दूर क्यों ना चल जाए, हमारा जो प्यार है, अपने देश, अपनी भूमि के लिए वो ऑलवेज रहता है, चाहे हम कहीं भी हो। तो इस चीज़ को भी इन्होंने दिखाया है। अगला जो चीज़ इन्होंने अपनी पोइट्री में यूज़ किया है यानी कि थीम के रूप में, वो है हमारा ब्यूटी एंड फ्रॉजिलिटी, यानी कि सुंदरता और नाजुकता को भी उन्होंने दिखाई है अपनी पोइट्री में। यानी कि जो कश्मीर की जो सुंदरता है या फिर जो प्रकृति का प्यार है, उस सभी चीज़ों को उन्होंने दिखाया है अपनी पोइट्री में बहुत ही सिंपल वर्ड में। अगला जो पॉइंट इन्होंने अपनी पोइट्री में यूज़ किया है वो है हमारा मेमोरी एंड इमेजिनेशन, यानी कि स्मृति और कल्पना। देखिए राइटर जो है वो तो बड़े हो गए हैं और वो पता नहीं कहाँ पर है, लेकिन फिर भी वो अपने बचपन के दिनों को एक तरह से इमेजिन करते हैं, सोचते हैं और उनको ऐसा फील होता है कि वो फिर से वो बचपन की यादों में चले गए हैं, अपनी जो मातृभूमि है वहाँ पर चले गए हैं और एक तरह से अलग ही दुनिया में खो जाते हैं। एक तरह से इमेजिनेशन का पॉइंट भी उन्होंने अपनी पोइट्री में यूज़ किया है। अब हम आगे आते हैं तो अगला जो हमारा क्वेश्चन दिया गया है ना, वो दूसरे टाइप का क्वेश्चन है। एक तरह से दूसरे पॉइंट में आपको मिलेगा एक्सप्लेन करने का, यानी कि पोएम के कुछ लाइन आपको दे दिए जाएंगे और उसमें से आपको उसका आंसर यानी कि पोएम का क्या मतलब है, वो जो लाइनिंग दी गई है ना, उसको आपको अच्छे से एक्सप्लेन करना है। सिंपली आपने जो पोइट्री वाला हिंदी का पढ़ा होगा तो उसमें भी आपने देखा होगा कविता की कुछ लाइनिंग दी जाती है और आपको लिखना है कि ये कविता किसने लिखा है, ये जो लाइनिंग है ये किस कविता से लिया गया है, इसके राइटर कौन है और ये जो लाइनिंग है इसका मतलब क्या है, बेसिकली आपको एक्सप्लेन करने को बोला जाएगा। तो जैसे यहाँ पर मैंने एक पोएम की लाइनिंग को ली है आपको समझाने के लिए, ये पोएम भी आप समझ जाएंगे और साथ में ये लाइनिंग भी आपको समझ में आ जाएगी। तो जैसे इस लाइन को हम लोग थोड़ा रीड कर लेते हैं, जैसे दिया गया है, let us roll our strength and all our sweetness up into one ball and tears our pleasure with rough strip. ये जो लाइनिंग है इसको तो मैं आपको नीचे समझाऊंगी, पर उससे पहले ये जो लाइनिंग है ये जो है ली गई है, यानी कि ये किस कविता की पंक्ति से लिया गया है उसको आपको सबसे पहले अच्छे से लिखना है। जैसे कि ये जो लाइनिंग है, ये जो पोएम दिया गया है to his crow mistress, mistress जो पोएम है उससे लिया गया है और इस पोएट के जो राइटर है वो है एंड्रो मालवर। ये जो कविता है आप सर्च करेंगे तो आपको अच्छे से मिल जाएगी और वहाँ से भी आप इसको समझ सकते हैं, बिकॉज मैं आपको इसमें इम्पॉर्टेंट जो लाइनिंग दी गई है, ये पोएम किस टॉपिक पे है उसको मैं थोड़ा सा आपको समझा दे रही हूँ, फिर हम इस लाइनिंग का मतलब समझेंगे। यानी कि सबसे पहले ये जो कविता है ना उसको हम थोड़ा सा बेसिकली जान लेते हैं कि ये किस टॉपिक पे है। तो अब इस पोएम जो है इसको हम सिंपली थोड़ा अच्छे से समझ लेते हैं कि ये पोएम है क्या और इसमें क्या बातें की गई है। पोएम जो है एक तरह से आध्यात्मिक कविता है, एक तरह से रोमांटिक कविता है।
जिसमें जो राइटर है ना, उन्होंने एक तरह से अपने प्रेम को दिखाया है, अपने प्यार को दिखाया है और एक तरह से सेक्सुअल जो चीज़ें हैं ना, सेक्सुअली जो चीज़ें हैं उसको भी उन्होंने बताया है। उन्होंने बताया है कि किस तरह से प्यार और मृत्यु के बीच में लोग फंस जाते हैं और वो अपने जीवन को एंजॉय नहीं कर पाते हैं। यानी कि देखिए, सिंपल में अगर हम लोग समझते हैं तो हर किसी का लाइफ का जो टाइम है वो लिमिटेड है, किसी के पास ज़्यादा समय नहीं है। हर कोई जो है वो एक टाइम लिमिट से यहाँ पर आया है और फिर उसका टाइम ख़त्म हो जाएगा तो वो चल जाएगा। तो कुछ लोग क्या होते हैं कि इसी परेशानी में डूबे रहते हैं कि मैं मर जाऊँगा और फिर वो अपने जीवन को अच्छे से जी नहीं पाते हैं और ना ही वो इंजॉय कर पाते हैं। तो इसी चीज़ को राइटर ने बताया है कि एक तरह से लव और मृत्यु को दिखाया। जो राइटर है ना, उन्होंने दिखाया है ब्यूटी को, यूथ को, यानी कि जवानी को दिखाया है और एक तरह से सेक्सुअली यानी कि जो संभोग की जो एक तरह से लोग की इच्छा होती है और जो खुशी मिलती है उस चीज़ को भी इस कविता में दिखाया गया। तो मैंने यहाँ पर सिंपली बहुत ही ईजी वर्ड में बताया कि ये जो पोएम है वो किस टॉपिक पे दिया गया है, यानी कि आप इसको एक रोमांटिक पोएट भी बोल सकते हैं। अब पोएम की इस लाइनिंग को हम समझ लेते हैं। तो इतना तो मैंने आपको बता दिया ये जो पंक्ति है वो किस कविता के लाइन से ली गई है और इस पोएम के राइटर कौन है, तो वो आप यहाँ पर रेफरेंस में लिख सकते हैं। अब इसका एक्सप्लेन हम कर लेते हैं कि ये जो लाइनिंग दी गई है इसमें राइटर ने क्या बताया है। तो अभी जो मैंने आपको बताया कि इस पोएम में राइटर ने अपनी फीलिंग को बताई है और साथ में ये जो मृत्यु और एक तरह से जो प्यार है दोनों के बीच में जो एक तरह से लोगों का डर होता है उसको दिखाया है। और वो जो है और राइटर जो है अपनी मालकिन का यहाँ पर एक बात की, अपनी मालकिन से बोलते हैं कि किस तरह से प्यार और एक तरह से मृत्यु में लोग फंसे रहते हैं और वो अपनी ज़िंदगी को जी नहीं पाते हैं। वो एक तरह से हमेशा डिप्रेशन में रहते हैं, एक डर में रहते हैं कि आज वो मर जाएँगे या कल मर जाएँगे और वो अपने पल को एंजॉय नहीं कर पाते हैं। तो इस चीज़ को वो एक तरह से अपनी मालकिन को बोलते हैं कि तुम इससे आज़ाद हो जाओ और एक तरह से अपने जीवन को जी लो और ये जो डर है, मृत्यु का डर है, ये बुढ़ापे का डर है, इस सबको तुम भूल जाओ और अच्छे से इंजॉय करो अपनी लाइफ को, अपने एक तरह से जो सेक्सुअल डिज़ायर है उसको तुम पूरा करो, खुशी से अपने जीवन को जियो। ये सब बेसिक बातें यहाँ पर बताई गई है। अब हम आगे आते हैं तो तीन नंबर जो क्वेश्चन का पैटर्न दिया गया है तो इसमें भी आपको बहुत सारे क्वेश्चन दिए जाएँगे और उसमें से आपको एनी तीन क्वेश्चन लिखना है, यानी कि कोई भी तीन क्वेश्चन आपको करना है। पाँच छः क्वेश्चन दिए जाएँगे, उसमें से आपको कोई जो तीन आता है उसको आपको लिखना है। तो जैसे मैंने यहाँ पर पहला जो क्वेश्चन कलेक्ट किया है वो है हमारा write a critical analysis of the poem crossing the bar, यानी कि ये जो पोएम है ना क्रॉसिंग द बार, इस पोएम का आपको एक तरह से क्रिटिकली एनालाइज करना है, यानी कि इस पोएम के बारे में आप एक तरह से क्या आपकी राय है, क्या आप आलोचना रूप से प्रेजेंट करोगे इस पोएम को लेकर, उसको आपको लिखना है। तो इस पोएम को भी हम अच्छे से समझेंगे, पर उससे पहले आंसर में हमें राइटर के बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देना पड़ेगा। तो देखिए, एक चीज़ मैं आपको बोल दूँ कि आप कोई भी पोएम के बारे में अगर लिख रहे हैं तो आपको सबसे पहले इंट्रोडक्शन में राइटर के बारे में थोड़ा बहुत लिखना पड़ेगा और उसके बाद उस पोएम के बारे में आपको जो टॉपिक दिया जाएगा उसके अकॉर्डिंग आपको लिखना है। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन में हम राइटर के बारे में देख लेते हैं। तो जैसे कि ये जो हमारा पोएम है क्रॉसिंग द बार, तो इसके जो राइटर है ना अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन जी है, जो कि एक बहुत ही फेमस इंग्लिश पोएट है, जो कि विक्टोरियन जो एरा था ना, विक्टोरियन का जो समय था उस टाइम के ये बहुत ही फेमस पोएट है। और इनका जन्म जो है वो 89 में हुआ था और इनको एक तरह से लोग जानते हैं इनके डिफरेंट लिरिक के लिए, और ये अपने लिरिक में एक तरह मास्टरी इनको माना जाता है। और ये अपनी जो पोएम है ना उसमें एक तरह से थीम के रूप में बहुत सारी चीज़ों को इंक्लूड करते थे, स्पेशली ये नेचर को, लव को, एक तरह से फेथ हो गया, यानी कि नेचर से रिलेटेड प्यार हो गया, एक तरह से विश्वास हो गया, और भी बहुत सारी चीज़ों को इस तरह के पॉइंट को वो अपने पोएम में ऐसा थीम के रूप में यूज़ करते थे। और ये जो पोएम हम जो नीचे पढ़ेंगे, अच्छे से समझेंगे, ये जो क्रॉसिंग बार है, तो इस पोएम को इन्होंने लिखा था 8089 में, जब इनकी उम्र थी 80 साल। यानी कि आप सोच सकते हो अभी के टाइम में लोग 80 साल जीते भी नहीं हैं, पर ये 80 साल की उम्र में इन्होंने इस कविता को लिखा था, यानी कि ये काफ़ी बूढ़े हो गए थे और इस पोएम को इन्होंने लिखा था। अब ये पोएम हमें क्या दिखाती है, इसमें इन्होंने डेथ यानी कि मरने की स्थिति को दिखाई है। अब देखिए इनकी खुद की एज जो थी उस टाइम बहुत ज़्यादा हो गई थी और ये काफ़ी बूढ़े हो गए थे, तो ये लाइफ के एक्सपीरियंस या फिर जो ये दुनिया है और मरने के बाद जो आज जो हमें देखने को मिलती है, यानी कि एक अलग दुनिया जिसको हम बस एक कल्पना के रूप में यानी कि एक इमेजिनेशन के रूप में सोच सकते हैं, उस चीज़ को ये इमेजिन करके इस पोएम में अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं। तो आई होप आपको इतना समझ में आ गया। अब हम नीचे इस पोएम को थोड़ा अच्छे से इसको एनालाइज करते हैं कि ये जो पोएम दिया गया है क्रॉसिंग बार, ये क्या है। तो फर्स्ट अगर हम लोग इनकी पोएम को अच्छे से अगर एनालाइज करते हैं, स्पेशली इनके पोएम को लेकर बहुत सारे क्रिटिसिज्म भी लोगों ने पेश किए। अब ये जो पोएम है, अब देखिए हर चीज़ें जो है हर इंसान को पसंद नहीं आती है, लोग कुछ आलोचना भी करेंगे। अगर आप कोई काम करते हैं तो बहुत सारे लोग उसकी तारीफ़ करते हैं और बहुत सारे लोग उसकी बुराई भी करते हैं। तो सेम चीज़ें होती है कि पहले के जो पोएट होते थे या जो भी राइटर होते थे ना, तो वो काम तो अपने अकॉर्डिंग करते थे, वो अपने एक्सपीरियंस को लिखते थे अपने राइटिंग में, पर बहुत सारे राइटर हो गए या फिर अदर जो लोग होते थे वो एक तरह से उनका क्रिटिसिज्म भी करते थे, यानी कि उनकी आलोचना भी करते थे। तो सेम इसी तरह इस पोएम में भी एक तरह से आपको आलोचना को ही लिखना है। तो ये जो है इन्होंने अपनी इमेजिनरी को तो दिखाया है इस पोएम में, और एक तरह से अपनी मृत्यु का एक तरह से उन्होंने अलग एक स्ट्रेंथ के रूप में और एक वीकनेस के रूप में चीज़ों को उन्होंने बताया है। अब वो एक एक करके पॉइंट के थ्रू हम लोग समझते हैं। अब देखिए, पहला जो इन्होंने पॉइंट लोगों ने इनकी कविताओं में आलोचना की है वो है इमेजिनरी, यानी कि जो राइटर है ना उन्होंने इस पोएम में कुछ ज़्यादा ही इमेजरी का यूज़ किया है और उन्होंने दिखाया है कि अपने इमेजिनेशन के थ्रू कि सन सनसेट का जो टाइम होता है और एक तरह से आपने देखा होगा कि सुबह जब होती है और फिर शाम जब होती है, हर जो चिड़िया होती है ना वो जहाँ भी कुछ रहती है, जो भी लोग होते हैं ना वो रिटर्न अपने घर आ जाते हैं। उसी तरह हर इंसान के जीवन का एक टाइमिंग यहाँ पर इस दुनिया में फिक्स है और उसी के अकॉर्डिंग हमें चलना पड़ता है, यानी कि हमारे पास जितना टाइम है उसी के हिसाब से हमें अपनी खुशी और गम को दिखाना पड़ता है और फिर एक टाइम आता है हमें एक तरह से इस दुनिया से जाना पड़ता है। तो वही इन्होंने यहाँ पर सनसेट का और एक तरह से इवनिंग स्टार का उन्होंने कंपेयर किया है। उन्होंने सी जर्नी यानी कि वो एक तरह से सी जर्नी यानी कि एक समुद्र के किनारे से वो जाते हैं और फिर जाते जाते शाम हो जाती है और फिर उनकी जर्नी जो है एक तरह से एंड हो जाती है। तो वो लाइफ से उन्होंने इस चीज़ को कंपेयर किया है कि एक तरह से हर इंसान की जो लाइफ की जो टाइम लिमिट है और उसमें वो कुछ नहीं कर सकता, पर इसके बाद अगर वो दूसरी दुनिया में जाएगा तो उसका जो एक तरह से ये जो डर है ना, मरने का जो डर है वो नहीं रहेगा, क्योंकि वहाँ पर ना टाइम की कोई लिमिट होगी, ना मरने का डर होगा, किसी चीज़ का नहीं। तो इस तरह से वो इमेजिन करते हैं, इस पोएम में इसी चीज़ को दिखाया गया है। तो एक तरह से इस पे भी लोगों ने आलोचना की। अब हम आगे आते हैं तो तीन नंबर जो क्वेश्चन का पैटर्न दिया गया है तो इसमें भी आपको बहुत सारे क्वेश्चन दिए जाएंगे और उसमें से आपको एनी तीन क्वेश्चन लिखना है, यानी कि कोई भी तीन क्वेश्चन आपको करना है। पाँच छः क्वेश्चन दिए जाएंगे, उसमें से आपको कोई जो तीन आता है उसको आपको लिखना है। तो जैसे मैंने यहाँ पर पहला जो क्वेश्चन कलेक्ट किया है वो है हमारा write a critical analysis of the poem crossing the bar, यानी कि ये जो पोएम है ना क्रॉसिंग द बार, इस पोएम का आपको एक तरह से क्रिटिकली एनालाइज करना है, यानी कि इस पोएम के बारे में आप एक तरह से क्या आपकी राय है, क्या आप आलोचना रूप से प्रेजेंट करोगे इस पोएम को लेकर, उसको आपको लिखना है। तो इस पोएम को भी हम अच्छे से समझेंगे, पर उससे पहले आंसर में हमें राइटर के बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देना पड़ेगा। तो देखिए, एक चीज़ मैं आपको बोल दूँ कि आप कोई भी पोएम के बारे में अगर लिख रहे हैं तो आपको सबसे पहले इंट्रोडक्शन में राइटर के बारे में थोड़ा बहुत लिखना पड़ेगा और उसके बाद उस पोएम के बारे में आपको जो टॉपिक दिया जाएगा उसके अकॉर्डिंग आपको लिखना है। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन में हम राइटर के बारे में देख लेते हैं। तो जैसे कि ये जो हमारा पोएम है क्रॉसिंग द बार, तो इसके जो राइटर है ना अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन जी है, जो कि एक बहुत ही फेमस इंग्लिश पोएट है, जो कि विक्टोरियन जो एरा था ना, विक्टोरियन का जो समय था उस टाइम के ये बहुत ही फेमस पोएट है और इनका जन्म जो है वो 89 में हुआ था और इनको एक तरह से लोग जानते हैं इनके डिफरेंट लिरिक के लिए और ये अपने लिरिक में एक तरह मास्टरी इनको माना जाता है और ये अपनी जो पोएम है ना उसमें एक तरह से थीम के रूप में बहुत सारी चीज़ों को इंक्लूड करते थे, स्पेशली ये नेचर को, लव को, एक तरह से फेथ हो गया, यानी कि नेचर से रिलेटेड प्यार हो गया, एक तरह से विश्वास हो गया और भी बहुत सारी चीज़ों को इस तरह के पॉइंट को वो अपने पोएम में ऐसा थीम के रूप में यूज़ करते थे। और ये जो पोएम हम जो नीचे पढ़ेंगे, अच्छे से समझेंगे, ये जो क्रॉसिंग बार है, तो इस पोएम को इन्होंने लिखा था 8089 में, जब इनकी उम्र थी 80 साल। यानी कि आप सोच सकते हो अभी के टाइम में लोग 80 साल जीते भी नहीं हैं, पर ये 80 साल की उम्र में इन्होंने इस कविता को लिखा था, यानी कि ये काफ़ी बूढ़े हो गए थे और इस पोएम को इन्होंने लिखा था। अब ये पोएम हमें क्या दिखाती है, इसमें इन्होंने डेथ यानी कि मरने की स्थिति को दिखाई है। अब देखिए इनकी खुद की एज जो थी उस टाइम बहुत ज़्यादा हो गई थी और ये काफ़ी बूढ़े हो गए थे, तो ये लाइफ के एक्सपीरियंस या फिर जो ये दुनिया है और मरने के बाद जो आज जो हमें देखने को मिलती है, यानी कि एक अलग दुनिया जिसको हम बस एक कल्पना के रूप में यानी कि एक इमेजिनेशन के रूप में सोच सकते हैं, उस चीज़ को ये इमेजिन करके इस पोएम में अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं। तो आई होप आपको इतना समझ में आ गया। अब हम नीचे इस पोएम को थोड़ा अच्छे से इसको एनालाइज करते हैं कि ये जो पोएम दिया गया है क्रॉसिंग बार, ये क्या है। तो फर्स्ट अगर हम लोग इनकी पोएम को अच्छे से अगर एनालाइज करते हैं, स्पेशली इनके पोएम को लेकर बहुत सारे क्रिटिसिज्म भी लोगों ने पेश किए। अब ये जो पोएम है, अब देखिए हर चीज़ें जो है हर इंसान को पसंद नहीं आती है, लोग कुछ आलोचना भी करेंगे। अगर आप कोई काम करते हैं तो बहुत सारे लोग उसकी तारीफ़ करते हैं और बहुत सारे लोग उसकी बुराई भी करते हैं। तो सेम चीज़ें होती है कि पहले के जो पोएट होते थे या जो भी राइटर होते थे ना, तो वो काम तो अपने अकॉर्डिंग करते थे, वो अपने एक्सपीरियंस को लिखते थे अपने राइटिंग में। पर बहुत सारे राइटर हो गए या फिर अदर जो लोग होते थे वो एक तरह से उनका क्रिटिसिज्म भी करते थे, यानी कि उनकी आलोचना भी करते थे। तो सेम इसी तरह इस पोएम में भी एक तरह से आपको आलोचना को ही लिखना है। तो ये जो है इन्होंने अपनी इमेजिनरी को तो दिखाया है इस पोएम में, और एक तरह से अपनी मृत्यु का एक तरह से उन्होंने अलग एक स्ट्रेंथ के रूप में और एक वीकनेस के रूप में चीज़ों को उन्होंने बताया है। अब वो एक एक करके पॉइंट के थ्रू हम लोग समझते हैं। अब देखिए पहला जो इन्होंने पॉइंट लोगों ने इनकी कविताओं में आलोचना की है वो है इमेजिनरी, यानी कि जो राइटर है ना उन्होंने इस पोएम में कुछ ज़्यादा ही इमेजिनरी का यूज़ किया है और उन्होंने दिखाया है कि अपने इमेजिनेशन के थ्रू कि सन सनसेट का जो टाइम होता है और एक तरह से आपने देखा होगा कि सुबह जब होती है और फिर शाम जब होती है, हर जो चिड़िया होती है ना वो जहाँ भी कुछ रहती है, जो भी लोग होते हैं ना वो रिटर्न अपने घर आ जाते हैं। उसी तरह हर इंसान के जीवन का एक टाइमिंग यहाँ पर इस दुनिया में फिक्स है और उसी के अकॉर्डिंग हमें चलना पड़ता है, यानी कि हमारे पास जितना टाइम है उसी के हिसाब से हमें अपनी खुशी और गम को दिखाना पड़ता है और फिर एक टाइम आता है हमें एक तरह से इस दुनिया से जाना पड़ता है। तो वही इन्होंने यहाँ पर सनसेट का और एक तरह से इवनिंग स्टार का उन्होंने कंपेयर किया है। उन्होंने सी जर्नी यानी कि वो एक तरह से सी जर्नी यानी कि एक समुद्र के किनारे से वो जाते हैं और फिर जाते जाते शाम हो जाती है और फिर उनकी जर्नी जो है एक तरह से एंड हो जाती है। तो वो लाइफ से उन्होंने इस चीज़ को कंपेयर किया है कि एक तरह से हर इंसान की जो लाइफ की जो टाइम लिमिट है और उसमें वो कुछ नहीं कर सकता, पर इसके बाद अगर वो दूसरी दुनिया में जाएगा तो उसका जो एक तरह से ये जो डर है ना, मरने का जो डर है वो नहीं रहेगा, क्योंकि वहाँ पर ना टाइम की कोई लिमिट होगी, ना मरने का डर होगा, किसी चीज़ का नहीं।
तो इस तरह से वो इमेजिन करते हैं, इस पोएम में इसी चीज़ को दिखाया गया है। तो एक तरह से इस पर भी लोगों ने आलोचना की। अगला जो पॉइंट इन्होंने यूज़ किया है और इस पर भी लोगों ने एक तरह से क्रिटिसिज्म बहुत ज़्यादा लोगों ने बताया है, बहुत सारे लोगों ने आलोचना की है, वो है हमारा टोन। अब देखिए इनकी जो पोएम है, इस पोएम में इन्होंने जो टोन स्पेशली यूज़ किया है वो बहुत ही शांत, यानी कि एकदम क्लेम और एक तरह से निराशा नहीं। निराशा मीन्स बहुत सारे लोगों ने ये भी कहा है कि ये मरने की कविता है, लेकिन एक पर ये जो पोएम है ना वो एक तरह से पीस, शांति और एक तरह से बहुत सारे एक तरह से निराशा से दूर ये कविता को उन्होंने दिखाया है, एकदम शांति। मान लीजिए कि अभी इस दुनिया में अगर हम लोग हैं तो हमें कितने सारे लाइफ में चैलेंजेस मिलते हैं, हमें हर पल किसी चीज़ का डर होता है, हमें एक तरह से मरने का डर होता है, किसी चीज़ को खोने का डर होता है, समाज का डर होता है, बहुत सारे हमें डर होते हैं। पर इस पोएम में जो टोन उन्होंने दिखाया है, शांति को दिखाया है, यानी कि एक तरह से जब लोग मर जाते हैं, जब वो दूसरी दुनिया में चल जाते हैं, तो वहाँ पर किसी चीज़ का डर नहीं है, ना किसी को खोने का डर है और ना ही समाज का डर है और कोई डर नहीं है। इस चीज़ पे भी लोगों ने एक तरह से अपनी आलोचना को पेश किया है, तो इस पॉइंट को भी आप लिख सकते हैं। अगला जो पॉइंट यूज़ किया गया है वो है फॉर्म, यानी कि इस कविता का फॉर्म्स क्या है, इस कविता में उन्होंने क्या लिरिक दिया है, क्या चीज़ें उन्होंने इंक्लूड की है। तो वो एक तरह से जो स्पीकर है, यानी कि इसमें जो पोएट है ना, उन्होंने एक तरह से इस कविता के माध्यम से एक आईना दिखाया है लोगों को, यानी कि समाज को दिखाया है कि ये दुनिया और मरने के बाद की दुनिया कैसी होती है, एक तरह से प्रतिबिंब यानी कि एक शीशे के रूप में दिखाया है। अब आगे हम देखते हैं कि अगला जो पॉइंट इन्होंने यूज़ किया है और उस पर लोगों ने क्या कहा है। तो देखिए ये जो पॉइंट इन्होंने यूज़ किया है जैसे कि पॉसिबल इंटरप्रिटेशन, यानी कि संभावित व्याख्याएं। बाकी इन्होंने अपनी कविताएं में क्या एक तरह से पॉसिबल जो चीज़ें हो सकती है या नहीं हो सकती है उस चीज़ को भी दिखाया है। जैसे इन्होंने बताया कि क्रिश्चियन में जो फेथ होता है ना, जो विश्वास, जैसे कि ईसाई धर्म आप बोल सकते हैं, यानी कि देखिए ईसाई अब हर धर्म में अपनी अपनी मान्यता होती है, उसी तरह ईसाई धर्म में जो राइटर ने पोएम में दिखाया है कि किस तरह से जो पायलट है, यानी कि भगवान हमारे जीवन के पायलट है और एक तरह से बहुत लाइट, वो हमें लाइट दिखाते हैं और वो हमें लाइट दिखाते हैं और एक तरह से मरने के बाद जो है कम से कम हम भगवान से मिल सकते हैं, देख सकते हैं। ऐसे उन्होंने अपने पोएम में इस कॉन्सेप्ट को भी दिखाया है कि किस तरह से जो क्रिश्चियन जो मान्यता है, यानी कि ईसाई धर्म में जो लोगों की मान्यता है, एक तरह से उनका जो विश्वास है, उसके अकॉर्डिंग भी इन्होंने यहाँ पर अपनी पोएम में कुछ चीज़ों को यूज़ किया है। अगला जो टॉपिक लेके लोगों ने इनके पोएम पे आलोचना की है वो है हमारा एग्नोस्टिज्म, यानी कि अज्ञातावाद, यानी कि एक तरह से कोई ज्ञान नहीं है, ऐसे आप बोल सकते हो। इसमें इस पॉइंट का लोगों ने इस तरह से आलोचना इसलिए किया है बिकॉज इसमें जो पोएट है ना, उन्होंने दिखाया है मेडिटेशन। मेडिटेशन मीन्स कि एक अलग ही ध्यान जिसका कोई एक तरह से ज्ञान नहीं है।
और इस टाइप की बातें जो है वो ना ही किसी रिलीजियस किताबों में या फिर कहीं भी लिखी नहीं है डेथ के बारे में। तो इसलिए लोग जो है इसकी आलोचना करते हैं कि ऐसा हो नहीं सकता है, ऐसी बातों को उन्होंने बताया है, जो उन्होंने इस पोएम में बताया है। एक तरह से नेचर पार्ट आप बोल सकते हो या अदर जो भी इनकी थिंकिंग है। अगला जो पॉइंट यूज़ कर सकते हैं हम लोग, यानी कि लोगों ने जो आलोचना की, जैसे कि यूनिवर्सल फेयरवेल, यानी कि सार्वभौमिक विदाई, एक तरह से विदाई, यानी कि हर इंसान का जन्म होता है, वो सारी खुशियों को इस दुनिया में मनाता है, गम मनाता है, बहुत सारी चीज़ें सीखता है और फिर एक ऐसा टाइम आता है यानी कि यूनिवर्सल के लॉ के हिसाब से उसकी विदाई भी हो जाती है, यानी कि वो इस दुनिया को छोड़ के चला जाता है। तो इस पर भी लोगों ने बहुत सारी आलोचना अपने अपने अकॉर्डिंग बताई है इस पोएम को लेकर, तो इस पॉइंट को भी आप ऐड कर सकते हैं। अब अच्छे से हम इसका कंक्लूज़न भी समझ लेते हैं कि इस पोएम में एक्चुअली जो लोगों ने क्या टॉपिक पे जो क्रिटिज्म किया है या फिर क्या ये जो टॉपिक है उसको भी, जो कि मैंने अभी आपको ऊपर बताया, तो इसका कंक्लूज़न भी हम लोग समझ लेते हैं। तो देखिए ये जो पोएम दिया गया है यानी कि क्रॉसिंग द बार जो पोएम है, इसमें राइटर ने एक तरह से कल्चरी रूप से या फिर एक तरह से कल्पना के रूप में यानी कि इमेजरी के थ्रू उन्होंने अपने टोन या फिर अपनी बातों को, अपने डिज़ायर को, अपने जो भी फीलिंग्स है स्पेशली डेथ को लेकर, इस दुनिया को लेकर उन्होंने इस पोएम में बताया है और इस पे लोगों ने अपने अपने विचार भी व्यक्त किए हैं। तो इन सभी चीज़ों को इन्होंने इस कविता में दिखाया है। वो एक तरह से धार्मिक भी है, अधार्मिक भी है, जिसमें ज्ञान है, अज्ञान है, वो अपने अकॉर्डिंग चीज़ों को बताए हैं। उन्होंने एक तरह से इस यूनिवर्स में कैसे विदाई होती है, हम कितनी सारी चीज़ें सीखते हैं, एक तरह से शांति का मैसेज दिया है कि एक टाइम होता है कि सब कोई चले जाते हैं एक ऐसी दुनिया में जहाँ पर ये सारे बंधन, ये सारी चीज़ें नहीं होती है। इस तरह के इसमें आप कंक्लूजन लिख सकते हैं पोएम का। अब अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं जो कि बी नंबर है, जिस पे आपको लिखना है। ये भी आपका पोएम दिया हुआ है आपके सिलेबस में, तो इसमें आपको लिखना है कि comment on the title of the poem Parihar God. ये जो कविता है ना परिहार गॉड, तो ये जो पोएम है इसका जो टाइटल दिया गया है उसके ऊपर आपको छोटा सा टिप्पणी लिखना है। तो सबसे पहले हम राइटर के बारे में जान लेते हैं कि ये जो पोएम लिखा गया किसके थ्रू लिखा गया है। इस पोएम की जो राइटर है सुकृत रानी, ये जो है इन्होंने इस पोएम में एक तरह से जब दलित आंदोलन चल रहा था ना, जैसे कि भीमराव अंबेडकर के टाइम का आप बोल सकते हैं, तो उस टाइम में जो अछूतों को लेकर, जो समाज में जो बहुत ज़्यादा जो जाति पात को लेकर जो चीज़ें चलती थी ना, उसी को उन्होंने दिखाया है। और एक तरह से महाराष्ट्र इस पोएम को स्टार्ट किया गया था, यानी कि महाराष्ट्र में जो कंडीशन था ना उसको इन्होंने इस पोएम में डिटेल में समझाया है अपने पोएम के थ्रू। अब हम आगे देखते हैं तो इस पोएम के थीम को भी हम लोग समझ लेते हैं। तो थीम के रूप में राइटर जो है उन्होंने इस पोएम में यूज़ किया है कि अभी जैसे मैंने आपको ऊपर कहा कि उस टाइम जो दलित बहुत ज़्यादा आंदोलन चल रहा था, जो छोटे जात के लोग हैं, जो बड़े जात के लोग हैं, उनके बीच में क्या भेदभाव था, किस तरह से जो बड़े लोग, जो पावरफुल लोग होते थे, वो जो छोटे और बहुत ही सिंपल लोग थे ना, जो एक तरह से जाति पात से घिरे हुए, उनको कैसे ये तंग करते थे, उन सभी चीज़ों को इस पोएम में दिखाया गया है और एक तरह से एक डॉक्यूमेंट्री इसमें जारी किया गया है उस टाइम को लेकर। और साथ में किस तरह से अछूत लोग जो थे उस टाइम क्या-क्या स्ट्रगल को फेस किए हैं और उन्हें क्या-क्या प्रॉब्लम को फेस करनी पड़ी थी उस टाइम के सिचुएशन को एक तरह से इस पोएम में राइटर ने प्रेजेंट किया है। बेसिक जो पॉइंट था मैं आपको समझा दी, बाकी आप इस पोएम को डीपली भी समझ सकते हैं। तो बेसिकली इस कविता में जो राइटर है ना, उन्होंने दिखाया है किस तरह से हमारे समाज में दलित जो प्रथाएं चलती थी, जो छुआछूत का चलता था, लोग एक दूसरे का छुआ हुआ खाना भी नहीं खाते थे, इन सभी चीज़ों को उन्होंने इस पोएम में दिखाया है बेसिकली। अब नीचे हम देख लेते हैं कि इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आप ऐड कर सकते हैं। तो जैसे पहला जो पॉइंट आप इसमें ऐड कर सकते हैं कि the paradox of the Periyar, यानी कि पैराडॉक्स का मतलब होता है विरोधाभास। यानी कि मान लीजिए कि उस टाइम के जो अछूत लोग थे ना, तो वो किस तरह से उनको सोसाइटी में तो रिस्पेक्ट होता ही नहीं था, उनको जहाँ मन तहाँ भेज दिया जाता था, जैसे मन तैसे उनसे व्यवहार किया जाता था और उनको एक तरह से अयोग्य समझा जाता था, यानी कि वो टैलेंटेड है तब भी एक तरह से उनको अयोग्य समझा जाता था। और इसका बहुत अच्छा अगर हम लोग एग्जाम्पल देखें तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जो कि दलित के एक तरह से कल्चर से ही आते हैं, पर फिर भी वो कितने टैलेंटेड निकले। तो इस टाइप की चीज़ों को दिखाई गई है कि भीमराव अंबेडकर जी को कितने सारे स्ट्रगल फेस करने पड़े थे, कितनी सारी प्रॉब्लम को फेस करनी पड़ी थी, पर फिर भी वो कितने ज़्यादा टैलेंटेड थे। तो ये चीज़ें बाद में पता चली, पर पहले ऐसे लोगों का कोई रिस्पेक्ट नहीं होता था, यानी कि जो छोटे जात के लोग थे उन्हें किसी तरह की कोई सुविधा और किसी तरह का कोई रिस्पेक्ट नहीं दिया जाता था। बेसिकली इस तरह से यहाँ पर दिखाई गई है, भगवान को बताया गया है, ये सब चीज़ें इसमें बताई गई है। अब हम आगे देखते हैं तो आप इस पॉइंट को भी इसमें ऐड कर सकते हैं कि जैसे इस पोएम में एक तरह से क्या इंटरप्रिटेशन या फिर क्या पॉसिबिलिटीज़ है उस सभी को दिखाया गया है पोएम में। जैसे कि रिजेक्शन को दिखाया गया है इसमें, जो छोटे जात थे उनको कैसे रिजेक्ट कर दिया जाता था, उनकी लाइफ में एक तरह से उनकी जो परंपराएँ जो चलती आ रही थी, जो चैलेंजेस थे वो कम ही नहीं हो रहे थे, वो और ज़्यादा बढ़ रहे थे। और इसके लिए वो दोष किसको देंगे, भगवान को दे या किसको दे, इन सभी चीज़ों को इसमें दिखाई गई। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं कि ये जो टाइटल दिया गया है, यानी कि ये जो हमारा पोएम है। अब आगे हम कुछ और पॉइंट को देख लेते हैं इस पॉइंट में जो, इस पोएम में जो दिया गया है, जैसे कि मेटाफोरिकल। तो इन्होंने इस चीज़ में, तो इन्होंने इस पोएम में एक तरह से ह्यूमन के नेचर को दिखाया है, उनके स्ट्रगल को तो दिखाया ही है, और साथ में एक ऐसे गॉड से, एक ऐसे भगवान से उन्होंने इस चीज़ को दर्शाया है जो कि बहुत ही सुंदरता उनके अंदर है। एक तरह से वो इन चीज़ों को एक तरह से दूर करने का, वो चाहे तो दूर कर सकते हैं, ये जो सब चीज़ें हैं प्रॉब्लम्स, इसको वो कम कर सकते हैं, और एक शक्ति है जो इन सभी की रक्षा करती है, पर उसको हमें एकजुट होके हटाना पड़ेगा। ये जो प्रॉब्लम्स है, ये जो स्ट्रगल है, इसे हमें एक साथ मिलके कम करना पड़ेगा। बेसिकली ये सब चीज़ें इसमें दी गई है।
अगला जो पॉइंट इस पोएम में यूज़ किया गया है वो है हमारा breaking taboos and redefining language, यानी कि जो भी पुरानी जो परंपराएँ हैं उसको एक तरह से तोड़ के और नए लैंग्वेज को भी इसमें दिखाया गया है। यानी कि बेसिकली हम लोग देखते हैं कोई भी छोटे जात के जो लोग हैं उनको बड़े जो लेवल के जो पावरफुल लोग होते हैं वो तो अक्सर दबाते ही हैं, और साथ में जो औरत का जो लाइफ है उस टाइम के, यानी कि स्पेशली दलित जो वुमेन थी ना, जो राइटर आप बोल सकते हो या फिर नीचे लेवल की जो औरतें होती थी ना, तो उनको किस तरह से उनकी क्या प्रॉब्लम्स होती थी, एक तरह से उनको कैसे टॉर्चर किया जाता था, वायलेंस हो गया, सेक्सुअल चीज़ें हो गई, बॉडी से रिलेटेड, ये सारे कल्चर को भी इसमें इंक्लूड किया गया है और इस तरह के जो बैरियर्स है उसको दूर करने की कोशिश की गई है इस पोएम में राइटर के थ्रू। तो बेसिकली ये सब चीज़ें, देखिए ये पोएम थोड़ा डीपली आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पर मैंने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दिया कि आपको ये जो पोएम है आपको समझने में थोड़ी ईजी होगी। अब हम अगले क्वेश्चन में आते हैं, तो इस पे आपको लिखना है कि write a critical note on Dalit women writing, यानी कि जो एक तरह से दलित जो राइटिंग थी ना, स्पेशली दलित यानी कि जो वुमेन्स थी ना, तो उन्होंने जो राइटिंग की तो उस पर लोगों ने क्या आलोचना व्यक्त की, उसको आपको एक नोट के रूप में लिखना है। तो सिंपली अगर हम लोग बात करें तो अभी हम लोग ऊपर पढ़ रहे थे दलित जो उस टाइम की जो सिचुएशन थी, दलित जो अछूत थे या फिर जो छोटे जात के थे, तो उनको लेकर कितनी सारी प्रॉब्लम्स होती थी। तो इसमें हम लोग बात करेंगे या फिर जानेंगे, इस पॉइंट को आप इंट्रोडक्शन में यूज़ कर सकते हैं कि दलित वुमेन की राइटिंग को लेकर भी लोगों ने बहुत सारे सवाल उठाए, बहुत सारी चीज़ों को समाज के सामने प्रेजेंट किया। लिटरेचर में भी काफ़ी सारी चीज़ें चेंज हुई, बहुत सारी चीज़ें जो थी वो बदल गई, कास्ट को लेकर, जेंडर को लेकर। और स्पेशली आपको पता है कि पहले के टाइम में एक तरह से वुमेन को किस नज़र से देखा जाता था, उनका उतना रिस्पेक्ट नहीं होता था, एक तरह से उनको जो है हर क्षेत्र में उतने समान अधिकार नहीं मिलते थे जितने कि, कि आदमियों को मिलते हैं, वो औरतों को नहीं मिलते थे। तो ये सब चीज़ों को भी राइटिंग के थ्रू वुमेन ने दिखाया, अपना वॉइस यानी कि अपने प्रेजेंटेशन को उन्होंने लोगों के सामने प्रेजेंट किया। पर इसको लेकर भी लोगों ने, समाज ने बहुत सारे आलोचना व्यक्त की, आलोचना व्यक्त की। ये सब पॉइंट को आप इंट्रोडक्शन में यूज़ कर सकते हैं। अगला जो पॉइंट आप यूज़ कर सकते हैं जो दलित वुमेन राइटिंग है उसमें, जैसे कि उस टाइम जो राइटिंग जो वुमेन करती थी ना, उसमें एक और समस्या होती थी, यानी एक और प्रॉब्लम होती थी, बहुत तरह के चैलेंजेस होते थे, जैसे कि उन्हें एक तरह से पेट्रियार्की भी एक तरह से उन्हें कास्ट को लेकर चैलेंजेस होते थे, जिसे हम लोग हिंदी में बोलते हैं पितृसत्तात्मक। तो ये जो बेसिकली क्या होता है इसको मैं पहले आपको समझा दूँ। तो देखिए ये जो शब्द है ना, इसका सिंपल में मैं आपको मतलब अगर समझा दूँ तो ये एक ऐसी लोगों की सोच थी या फिर एक ऐसी व्यवस्था थी जिसमें एक तरह से समाज और परिवार की जितने भी नियम कानून है ना, जितने भी पावर है ना, वो सभी पुरुषों के पास होते थे और अधिक से अधिक पुरुषों के पास होते थे और महिलाओं को बहुत ही कम अधिकार दिया जाता था। और ये बहुत ही पहले से चलती आ रही थी और ये उस टाइम भी थी और अभी भी हमारे समाज में कहीं ना कहीं है।
तो इस तरह की चुनौतियाँ या चैलेंजेस जो थे उस टाइम की जो दलित वुमेन्स थी उनको मिलते थे लाइफ में। अगला जो पॉइंट आप इसमें यूज़ कर सकते हैं वो है हमारा engaging with empathies and responsibility. तो वो अपनी राइटिंग तो करती थी बट साथ में उन्हें बहुत सारे एक तरह से रिस्पॉन्सिबिलिटी भी निभानी पड़ती थी। अपने समाज को लेकर उन्हें सब कुछ लेकर चलना पड़ता था और इसी बीच में बहुत सारे लोग इसका क्रिटिज्म भी करते थे, बहुत तरह की बातें भी बोलते थे। पर कुछ ऐसी वुमेन्स जो उस टाइम आई सामने अपनी राइटिंग के थ्रू उन्होंने समाज में ऐसे बदलाव लाए, ऐसी चुनौतियों को उन्होंने फेस किया और एक तरह से वो जो है अपनी राइटिंग में आगे बढ़ी, हर फील्ड में वो आगे बढ़ी। तो ऐसे आप बोल सकते हैं। अब अगला पॉइंट आप कंक्लूजन यूज़ कर सकते हैं कि जो दलित राइटिंग, जो दलित वुमेन जो राइटिंग थी, उन्होंने अपनी राइटिंग के थ्रू समाज में बहुत सारी चीज़ों को बदलाव करने की कोशिश की और इनका भी बहुत ज़्यादा योगदान है इंडियन लिटरेचर में आप बोल सकते हैं। उन्होंने एक तरह से कास्ट, जेंडर और एक तरह से जो लाइफ में जो सोशल जो एक तरह से स्ट्रगल है उसको उन्होंने दिखाया है, एक जस्टिस को दिखाया है कि किस तरह से हर इंसान के पास एक तरह से पावर होनी चाहिए, हर इंसान को अपने हक के लिए लड़ना चाहिए, अपनी आवाज़ को उठानी चाहिए और इस समाज को थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा बदलने की कोशिश करनी चाहिए। बिकॉज़ ये सारी चीज़ें जो है हमेशा औरत को ही फेस करनी पड़ती है, चाहे वो छोटे लेवल में हो या फिर बड़े लेवल में हो। इन सभी चीज़ों को वो राइटिंग के थ्रू दिखाया गया था दलित जो वुमेन्स थी। तो गाइज़ ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसकी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये गेस क्वेश्चन है, इससे आई थिंक आपको बुक में जो भी पोएम्स थे या फिर जो भी चीज़ें हैं उसको मैंने बहुत ही सिंपली और I know थोड़ा शॉर्टली मैंने समझाया बिकॉज तो आई होप मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट या जो बेसिक पॉइंट है उसको मैंने बता दिया और इससे भी आई थिंक आपको बहुत हेल्प होगी अगर आपने पूरा वीडियो देखा होगा तो। और मैं ट्राई करूँगी कि आगे मैं इस बुक के जितने ब्लॉग है उसके मैं सेपरेट अलग वीडियो बनाऊँ जिससे आपको समझने में और ईजी हो जाएगी। एंड लास्ट, वीडियो अच्छी लगे तो please like, comment and please subscribe this channel guys and bye, take care.